हाय एवरीवन, हेलो, कैसे हैं आप लोग? एंड आई होप कि आप सब अच्छे होंगे एंड अच्छा कर रहे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल भी देरी ना करते हुए आज का session. First of all video को लाइक कर दीजिए गाइज, एंड आई होप कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सेशन रहने वाला है। अ, एक दिन आई मीन ये स्केड्यूल था पहले, but, uh, some personal reasons, because of my personal reasons ये रीस्केड्यूल हो गया था। तो चलिए आज इसे स्टार्ट करते हैं हम लोग। फास्टली ज्वाइन करो और लिंक शेयर कर दीजिए, लिंक शेयर कर दीजिएगा गाइस सबके साथ में। ओके चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो आप सब लोग कैसे हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल कैसा preparation चल रहा है यही पूछना चाहूंगी मैं सबसे पहले। तो आप लोगों का preparation जो है वो कैसा चल रहा है अभी?
तो आप सब लोग कैसे?
सॉरी, हाँ, तो आप लोगों का preparation जो है कैसा चल रहा है फर्स्ट ऑफ ऑल ये बताइए। और अगर आप लोगों का कोई भी क्वेरी है, if you have any query regarding verbal ability and reading comprehension, so you can ask me for CAT and other management, uh, exams also. अगर आपका ओमिट्स के रिगार्डिंग भी कोई क्वेरी है तो आप सेशन के लास्ट में मुझसे बिल्कुल वो पूछें, आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप लोग इसका, इसको रिकॉर्डिंग देख रहे हैं, इसका रिकॉर्डिंग देख रहे हैं तो भी आप लोग मुझे कमेंट करके आप, आप जो भी आप पूछना चाहते हो मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है सचिन, बिग फैन, हेलो। <clears throat> हम्म, चलिए, I am from Sant Nagar, good. <laughs> चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का session. First of all starting के 10 मिनट्स जो हैं वो आप लोग थोड़ा सा देख लें। आज का जो सेशन है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड अगर आप लोगों की कोई क्वेरी होते हैं तो आप लोग मुझसे डेफिनेटली पूछ लीजिएगा। और आज का ये जो सेशन आप लोग बोलते थे मैम मुझे ये डाउट है, वो डाउट है, मुझे ये पूछना है, वो पूछना है, तो ये जो सेशन है ये आपके उन्हीं डाउट्स के रिगार्डिंग ही है। तो आपको जितने जो भी डाउट्स हैं आप लोग पूछ लीजिएगा आज, ओके, रिगार्डिंग preparation. अब कुछ, अ, स्ट्रैटेजीज जो है वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट के ऑलमोस्ट 50 डेज ही बचे हैं अब तो आपके पास में। सो, आज का जो लेक्चर है ऑन डिमांडिंग था कि ऑन डिमांड था, मैम बताइए preparation strategy क्या रखें, अब तो कुछ हो ही नहीं रहा है वर्बल में ये वो। तो अगर कुछ भी नहीं हो रहा है वर्बल में तो मैं इतना ही कहूंगी कि ये जो मंथ है ना, अक्टूबर जो मंथ है, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत प्रीशियस, अ, जो मंथ है आपके लिए रहने वाला है। बहुत सारे लेक्चर्स जो हैं आपको इस मंथ में आपके होंगे, आपका ऑलमोस्ट सिलेबस जो है इस मंथ में कवर हो जाएगा। आप लोग अगर CAT की preparation कर रहे हो और if you are CAT 23 aspirant, अगर आप CAT 23 के एस्पिरेंट हैं तो मैं आपको, अ, ये चीज कहूंगी, आई मीन इससे पहले मैं थोड़ा सा लाइक अनअकैडमी पे थी, अभी नहीं हूँ, तो जो अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने का सोच रहे हो अनअकैडमी पे तो थोड़ा होल्ड कर लेना, ठीक है, अभी थोड़ा होल्ड कर लेना उसको, तो आई I mean mean, हो सकता है आप, आपको बहुत ज्यादा उससे बेनिफिट हो जाए, तो मैं यही कहूंगी। तो बेसिकली ये सेशन तो CAT 22 वालों के लिए है। तो चलिए CAT 20 वालों की लास्ट 50 डेज की Strategy जो है वो क्या होनी चाहिए वो हम देखते हैं, वो हम डिस्कस करते हैं आज इस लेक्चर में। बहुत से लोग जो हैं वो I think मुझे ऐसा लग रहा है कि लाइक uh, बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं VARC में, वर्बल एबिलिटी में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक ही चीज है जो मैं हमेशा उन्हें बोलती हूँ करने के लिए, reading, reading and reading. Reading is the most important thing if you are targeting CAT, TISS, XAT, IFT. अगर आप स्पेशली इन एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हो जो कि कॉन्सेप्शनल आपके एग्जाम्स होते हैं, तो वहां पर आपका रीडिंग जो है एंड वोकैबुलरी जो है is the most important thing. And if you are targeting like SNAP, NMAT, CMAT, CET, तो भी डेफिनेटली आपका वोकैबुलरी तो इंपॉर्टेंट है ही, बट वहां पे एक जो थोड़ा सा चीज हम बोल सकते हैं, आरसी से ज्यादा प्रायोरिटी आपका दिया जाता है ग्रामर को, है ना, error deduction, sentence correction and all that, इस नाम से जो भी क्वेश्चन आता है ना, फिलअप्स हो गए, तो वो सब ग्रामर ही है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन की लास्ट 50 डेज की Strategy जो है वो क्या होनी चाहिए। बहुत ज्यादा लंबा सेशन होगा नहीं है, तो पहले मैं अपना बता देती हूँ और आपका कोई क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हो। लैग तो नहीं हो रहा है ना, एक बार बता देना। एम आई ऑडिबल? सब सब कुछ क्लियर है, बहुत अच्छे से है, तो प्लीज थोड़ा बता दें। चलिए तो लास्ट 50 डेज की जो Strategy है वो हम डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले आप जो है वीडियो को जरूर से लाइक जरूर कर दें एंड I hope कि आप लोगों को पसंद आएगा ये सेशन, तो आप लाइक जरूर कर दें ये। And these are my social media handles. तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए अगर कोई चीज है तो वो है भैया ये आपका टेलीग्राम आईडी, एंड जिसमें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमेशा आती रहती है और आगे भी आती रहेंगी। तो ये जो सोशल मीडिया हैंडल्स जो हैं ये मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए अब देखते हैं, इधर उधर की बातें ना करके हम सीधा मुद्दे की पॉइंट पे आते हैं, मेन पॉइंट पे आते हैं। And the first thing is आपका जो फर्स्ट थिंग है, यानी कि फर्स्ट टिप जो है, if you are targeting CAT और आपको लास्ट 50 डेज में क्या करना है क्या नहीं करना है, तो वो हम थोड़ा सा देखते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो इंपॉर्टेंट थिंग है वो है आपका एक स्केड्यूल। देखिए जो बहुत से लोग जो I think मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीजें बताऊंगी आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, बट एक स्केड्यूल बना लो। स्केड्यूल आप अब आप लोग स्केड्यूल से समझते हो कि स्केड्यूल मींस कि लाइक टाइम टेबल, इस टाइप का टाइम टेबल, मुझे इतने बजे उठना है, इतने बजे सोना है, इतने बजे खाना है, इतने बजे पढ़ना है। देखो ये सब फालतू की चीजें हैं, आई थिंक ये कोई टाइम टेबल नहीं होता है। आप कब सोते हैं कब उठते हैं डजेंट मैटर। मैटर करती है तो सिर्फ एक चीज, क्या आप सिक्स टू एट आवर्स के बीच के का टाइम दे पाते हैं अपनी स्टडीज को? क्या आप सिक्स टू एट आवर्स का टाइम दे रहे हो? टाइम टेबल बनाना है आपको, डेफिनेटली बनाना है, बट वो टाइम टेबल बनाना है आपको सिक्स टू एट आवर्स का स्टडी टाइम का। सपोज आपने टाइम टेबल बनाया कि मेरा जो लाइक सपोज अगर मैं एस्पिरेंट हूं, मैंने जब CAT दिया था, मैं अगर स्केड्यूल बनाती अपना, सपोज मैं CAT 22 दे रही हूँ और मेरा क्या स्केड्यूल होना चाहिए चाहिए था, एज एन स्टूडेंट, तो मेरा जो एक स्केड्यूल होता, सपोज वो ये होता कि यार मैं थोड़ा सा ना कंटिन्यूएशन के साथ में स्टडी करने में ज्यादा बिलीव करती हूँ, वो सबका अपना अपना होता है। कोई पोर्शन में स्टडी करते हैं, लाइक कुछ लोगों का ऐसा होता है कि हम टू आवर्स से ज्यादा टाइम जो है वो नहीं दे सकते हैं या एक जगह बैठ नहीं सकते हैं, हमारा इतना ज्यादा कंसंट्रेशन नहीं हो पाता है, हम कंसंट्रेट होके टू आवर्स ही पढ़ पाते हैं। ये सबका अपना अपना है, देखो वो इंडिविजुअल है, आपको वो अपने अकॉर्डिंग बनाना पड़ेगा। बट गाइज अब वो लास्ट टाइम आ गया है जब आपको आई थिंक अपना स्केड्यूल जो है वो बनाना चाहिए, और स्केड्यूल जो है वो आपका ये रहना चाहिए सिक्स टू एट आवर्स का स्टडी एटलीस्ट इंपॉर्टेंट है। अब अगर आपको चाहिए कि भैया मुझे किसी न किसी आईआईएम में जाना है, मुझे एफएमएस में जाना है, इस टाइप का कुछ भी हो, तो भाई इससे बेस्ट आपके लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो सिक्स टू एट आवर्स को अब हम कैसे सेग्रीगेट करेंगे वो थोड़ा सा देख लेते हैं। तो सपोज फॉर मी ये हो सकता था, लाइक मैं टेन टू वन पीएम पढ़ लेती, है ना, मैं टेन टू वन पीएम का टाइम दे सकती थी, ओके। तो मेरे थ्री आवर्स यहाँ हो गए। फिर मैं कर सकती थी कि मैं टू आवर्स जो है वो मेरा रहता four to six, like just for example मैं अकॉर्डिंग मेरे लिए जो कंफर्टेबल टाइमिंग रहता है वो ये रहता फोर टू सिक्स, और मैं फिर वन आवर और टू आवर मैं इवनिंग में भी निकाल लेती, इतना क्या ही करती। क्योंकि अगर आप, आप, आप लोग अभी कहीं क्लासेस कर रहे हो और हो सकता है आपकी कहीं क्लासेस चलती होंगी तो वो उस अकॉर्डिंग आपको मेंटेन करना पड़ेगा। But at least at least six hours आपको निकालने ही पड़ेंगे अपने लिए, बिकॉज अब जो टाइम है आई थिंक आप सब, आप सबके कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्लियर हो चुके होंगे। अगर नहीं हुए हैं तो VARC के कॉन्सेप्ट्स आपके इस चैनल से हो जाएंगे, इस यूट्यूब चैनल से आपके वर्बल के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। एंड इसी मंथ में मैं CAT का कंप्लीट सिलेबस आप लोगों को यहाँ करवा चुकी होंगी एंड मोस्ट प्रोबेबली ओमेट्स का भी, ठीक है। सो, अब जितने भी वीडियोस आएंगे ना वो आप देखते रहिएगा, उनसे अपना जो सिलेबस है वो आप कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि आपका CAT और ओमेट्स का मेरा प्रायोरिटी यही रहेगा कि मैं आपको इस मंथ में करा दूं, सो that आप उसके बाद में ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस कर पाओ। ओमेट्स के लिए सिलेबस आप जितना जल्दी कंप्लीट कर लेंगे आपके लिए अच्छा रहेगा, because OMETs is all about speed. आप कितना स्पीड मेंटेन करके रख रहे हो विद एक्यूरेसी, एक्यूरेसी भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो speed plus accuracy is all about OMETs, और आपका जो CAT है इज ऑल अबाउट आपके कॉन्सेप्ट्स कितने क्लियर हैं, तो आपको वो चीज देखना होता है। मैं साथ साथ में आपके कमेंट भी देख लेती हूँ। हाँ, रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल रहेंगे, रिकॉर्डिंग्स यहाँ पे स्केड्यूल बनाने से पूरा नहीं होता है। क्या नहीं पूरा होता है स्केड्यूल बनाने से? आ, वो आप वो आप अपने अकॉर्डिंग देखें। आपका फोर पीएम पे अगर क्लास रहता है किसी और का, आपका अगर किसी और का क्लास रहता है तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं, ठीक है। हाय, गुड इवनिंग। अगर आपका क्लासेस रहते हैं आप उस अकॉर्डिंग मेंटेन कीजिए, but you need to study at least six six hours. अब आपको सिक्स आवर्स की स्टडीज करनी पड़ेंगी, अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो भाई भूल जाइए CAT नाम की कोई चीज होती है। फिर आपके लिए आई थिंक CAT मीन्स CAT मीन्स अगर आप सिक्स आवर्स नहीं निकाल पाते हो तो फिर CAT मीन्स आपके लिए सिर्फ बिल्ली होना चाहिए, ठीक है, तो उससे ज्यादा भूल जाए। नेक्स्ट है प्रायोरिटाइज योर preparation. देखो अपनी preparation को जो है वो प्रायोरिटाइज करो। वो कैसे प्रायोरिटाइज करोगे? अरे मैम हम तो ऑलरेडी प्रायोरिटी देते हैं हमारी preparation strategy को, हम तो हमारे लिए तो प्रायोरिटी पे है हमारा एग्जाम, हमारा CAT हमारे लिए प्रायोरिटी पे है, स्नैप प्रायोरिटी पे है, लाइक जो भी आपके अदर मैनेजमेंट एग्जाम्स जो हैं तो वो हमारे लिए प्रायोरिटी पे है। तो हम तो हाँ हमारे ऐसी प्रायोरिटी नहीं, आपको प्रायोरिटाइज करने हैं आपका लाइक ये बोल सकते हो कि सपोज आपने आपका कोई जो सेक्शन है, कौन सा सेक्शन वीक है, कौन सा सेक्शन आपका स्ट्रांग है, उस अकॉर्डिंग आपको प्रायोरिटाइज करना है अपने आवर्स को। सपोज फॉर मी अगर मेरा Quant जो है थोड़ा वीक है तो भाई मैं जो है टू आवर्स एटलीस्ट मैं Quant को दूंगी, या फिर टू पॉइंट फाइव आवर्स जो है मैं Quant को दूंगी, ठीक है। मेरा एलआर क्योंकि थोड़ा अच्छा है, एलआर अच्छा है, मुझे डीआई में थोड़ी नीड पड़ती है तो मैं डीआई को ज्यादा टाइम दूंगी, मैं वन आवर जो है वो दूंगी डीआई को, है ना, मैं वन आवर दूंगी डीआई को and thirty to forty minute, forty minute जो है वो मैं दे दूंगी एलआर को, क्योंकि एलआर मेरा ऑलरेडी अच्छा है तो मैं ऐसे कर सकती हूँ। वर्बल मेरा सबसे बेस्ट है तो I think मुझे लगता है वन पॉइंट फाइव आवर्स जो है वर्बल के डेली एटलीस्ट इतना तो चाहिए ही। आपके अभी जो प्रायोरिटाइज जो बोल रही हूँ ना मैं, तो आपका प्रायोरिटी होना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल थर्टी मिनट का या फिर ट्वेंटी मिनट का एटलीस्ट रीडिंग, वो जो कि मॉर्निंग में रखो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्रेश माइंड जब आप जो भी चाय पीते हैं, कुछ भी लेमन वाटर पीते हो सुबह सुबह, वो आपका चॉइस है आप क्या पीते हैं वो आप जाने, जीरा लेमन वाटर पीते हो भाई आप हेल्थ कॉन्शियस हो सकते हो तो वो आप उस अकॉर्डिंग देख सकते हैं आपको जो भी, बट एटलीस्ट आपका थर्टी मिनट जो है वो रीडिंग का होना चाहिए। वोकेबलरी आपको जो यहाँ पर करा दिया जाएगा उतना भी कर लोगे ना मोर देन सफिशियंट है, ठीक है, वो करो। देन आपका प्रायोरिटी प्रायोरिटी क्या होना चाहिए, आपका स्केड्यूल प्लस प्रायोरिटी, अगर दोनों पॉइंट्स को मैं मिला के बताऊं तो अब जो आप लोग पूछते हो ना मॉक्स के बारे में, तो एटलीस्ट टू मॉक्स, टू मॉक्स आपका पर वीक होना चाहिए। टू मॉक्स जो है वो आपका पर वीक एटलीस्ट होना चाहिए। एंड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है। अब जो आप अब आपको मॉक्स लगाने का टाइम आ गया है, October है, आपको पर वीक में एटलीस्ट टू मॉक देने चाहिए। आप उनको सेग्रीगेट कर सकते हैं इफ यू वांट, आप ऐसे कर सकते हो कि एक एक मॉक जो है वो आप सेक्शनल लगा लीजिए, सेक्शनल मॉक टेस्ट दे सकते हैं। Quant का अलग से मॉक लगाइए, DILR का अलग से लगाइए, वर्बल का अलग से लगाइए, बट वीक में एक मॉक जो है वो फुल लेंथ होना चाहिए, CAT लेवल अच्छा मॉक होना चाहिए। अब ये है कि मैम हम मॉक कहाँ से लें, तो वो मैं आपको इसमें डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी आफ्टर सेशन, ठीक है, तो वो आप देख सकते हैं वहां से। तो मॉक बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉक के साथ साथ में इंपॉर्टेंट चीज है आपका एनालिसिस। एनालिसिस जरूर करें, ऐसा नहीं कि हमने जो गलत किया है हम उसको उसका एनालिसिस कर लेंगे कि हमने कहाँ गलती की है एंड ठीक है, नहीं, आपने अगर करेक्ट भी किया है क्वेश्चन तो आपको वो भी पता होना चाहिए कि आपने किस अप्रोच के साथ में ये क्वेश्चंस डील किए थे, किस अप्रोच को फॉलो किया था, सो that आपके क्वेश्चंस जो हैं वो करेक्ट गए हैं, राइट। तो ये चीजें भी हमें फॉलो करनी है। So first of all important thing क्या है हमारे लिए, फर्स्ट है हमारा स्केड्यूल बनाना, जो भी आप स्केड्यूल बनाते हो और अकॉर्डिंग टू मी आप जो भी स्केड्यूल बनाते हो सो आप स्केड्यूल साथ में मॉक्स का भी बनाइए, मॉक्स का स्केड्यूल बनाइए अब आप, ठीक है। टॉपिक वाइज जो आपके वीक पॉइंट्स है, वीक टॉपिक्स जो है उनका स्केड्यूल बनाइए आप। सेकेंड जो थिंग है वो है आपका एनालिसिस करना। Analysis is most important, analysis करना बहुत जरूरी है। अगर आप एनालिसिस नहीं करेंगे सो डेट आपको पता ही नहीं चलेगा हमने गलती कहाँ की है, हमने सही कैसे किया है, किस अप्रोच की वजह से हमारा क्वेश्चन गलत हुआ, किस अप्रोच की वजह से सही हुआ, ये भी इंपॉर्टेंट है। हाँ बताते जाइए ma'am, please suggest for beginners VARC. अगर आप बिगिनर हो, ओके, आप बिगिनर हो बट CAT 22 दे रही हो क्या? फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे ये बताइए कैसे एक्यूरेसी इंप्रूव करें, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये मैं बताती हूँ। सिक्स आवर्स, हाँ ओमेट्स के लिए, ओमेट्स के लिए भी डेफिनेटली फाइव टू सिक्स आवर्स निकाल लो यार। अब मैम वीआरसी में, आरसी में सिक्सटी परसेंट एक्यूरेसी आ रही है। कल एक सेशन मिलेगा आपको, क्या नाम है, अक्षत, कल एक सेशन मिलेगा how to solve reading comprehension, आप उसको देखें। C L I M S time, हाँ दे सकते हो, दे सकते हो। एक्यूरेसी कैसे आएगी, ठीक है बताती हूँ मैं, वो भी बताती हूँ एक्यूरेसी कैसे आएगी। देखो थर्ड थिंग जो है इंपॉर्टेंट, पहले आप लोग ये सुन लीजिए। थर्ड थिंग जो है वो है प्रैक्टिस सॉल्विंग क्वेश्चन। देखो मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपको प्रैक्टिस करना है, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप लोगों ने अब आप लोगों को जो टोटल अगर मैं बताऊं आपको 150 एटलीस्ट आरसी एग्जाम से पहले आपकी सॉल्व होनी चाहिए, एटलीस्ट 150 आरसी। फिर अगर आते हैं तो आपके 100 100 क्वेश्चन जो है CAT के लिए थोड़ा सा बता रही हूँ, पैरा जंबल, पैरा समरी और ऑड वन आउट, ठीक है, ऑड वन आउट ये if you are targeting CAT तो आपका ये इतने क्वेश्चन का प्रैक्टिस जो है बिफोर एग्जाम हो जाना चाहिए। And if you are targeting other management exams तो भैया फिर सिंपल सी बात है, ग्रामर के जितने ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो, वोकैब के जितने ज्यादा से ज्यादा, प्लस आपका क्रिटिकल रीजनिंग भी आ जाता है। क्रिटिकल रीजनिंग 11 पीएम पे चल रहा है, आज न्यू टॉपिक स्टार्ट है सिलोजिज्म का, मिस मत करना उसे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बेसिक प्लस क्वेश्चंस होंगे आज, तो आप वो कर सकते हैं। नेक्स्ट है यूज वीडियोज टू लर्न। देखो आप ना कोई भी क्वेश्चन जहां पे आप अटक जाते हो, जहां पे फंस जाते हो, अरे यार अब क्या होगा आगे, अब तो हमें कुछ पता ही नहीं है कैसे सॉल्व करेंगे इसको, तो देखो इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है वो है वीडियो। आप कोई भी जो विजुअलाइज चीज देखते हो, विजुअलाइज कोई भी चीज को देखते हैं ना आप, सपोज आप मूवी देखने गए, आप क्या बाहुबली मूवी का एक एक सीन आपको याद नहीं होगा? डेफिनेटली याद होगा, हमें पता है क्योंकि हमने उसको एज एन वीडियो फॉर्म में देखा था। तो आप कोई भी चीज जिसको वीडियो फॉर्म में देखते हैं कभी भी भूलते नहीं है। तो भैया वोकैबुलरी जो है ना, कोशिश करें कि आप यहीं से कर लें। वोकैबुलरी जो मैं आपको कराने वाली हूँ, कोशिश करें कि आप यहीं से करें, ठीक है। तो ऐसा जो आपके लिए अच्छा रहेगा, कंप्लीट वोकैबुलरी आपका हो जाएगा, कंप्लीट वर्ड फॉर्म मेड इजी आपका हो जाएगा। तो आप अगर आप वीडियो फॉर्म में किसी चीज को देखेंगे तो वो आपके लिए एक बहुत अच्छा अप्रोच हो सकता है, बहुत अच्छी चीज हो सकती है, ठीक है।
तो अगर आप किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई कंफ्यूजन होता है, प्रॉब्लम होता है, तो आप आके चेक कर सकते हैं मेरे यूट्यूब पर, आपको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। मेरे यूट्यूब पे ना जो वीडियोस जो लिखा होता है ना उसमें जाया करो, सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। मैं सब कुछ करा चुकी हूँ, तो आप लोग देख लें जाके। नेक्स्ट थिंग है, do not overwork yourself. देखो बहुत ज्यादा ना अपने आप को प्रेशराइज मत करना, मुझे ये भी करना है, मुझे ये भी करना है, मुझे ये सिलेबस भी करना है, वो भी हंड्रेड परसेंट सिलेबस नहीं करना है। It is not necessary, hundred percent syllabus करना ही नहीं है ना। सपोज Quant में आप geometry algebra is the most important topics, आप उनको करो। आपको डीआई में प्रॉब्लम होता है तो आप एलआर पे ज्यादा फोकस कीजिए। आप सपोज फॉर CAT VARC में आप आरसी पे ज्यादा फोकस कीजिए, है ना। तो इस टाइप से आपका, आप देख लें, फर्स्ट ऑफ ऑल उन चीजों में ज्यादा प्रैक्टिस करें जो आपका फॉर्टे है। It means कि जो चीजें आपके बेस्ट हैं उनमें ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए आप लोग, ठीक है। तो यस, तो अपने आप को कभी भी जो फुल सिलेबस जो है वो करना ही नहीं है। CAT ने अपना फुल सिलेबस बताया ही नहीं है। क्या CAT का कोई किसी को पता है कि कंप्लीट सिलेबस क्या है? CAT का कोई फिक्स सिलेबस ही नहीं है, है ना। तो हम तो उन्हीं पे करते हैं जो ट्रेंडिंग, अ, हमारे, अ, क्वेश्चंस जो आ रहे हैं, हम उन्हीं पे करते हैं। बेसिकली CAT के लिए, वर्बल के लिए आपको ओनली फाइव टॉपिक्स प्रिपेयर करने हैं। Reading comprehension, para jumble, para summary, odd one out, ये सब मैं करा चुकी हूँ मेरे यूट्यूब पे, जाके देखो तो सही, वहां से कर सकते हो आप, ठीक है। तो ऐसा ये नहीं करना है हमें, बस अपना फोकस रखें कि जो भी हमने किया है उसमें हम प्रैक्टिस ज्यादा से, उसमें एक्यूरेसी ला पाए, स्पीड मेंटेन कर पाए, बस इतना करो, जितना किया है उसमें स्पीड मेंटेन कर लो। नेक्स्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, take care of your health. अपनी हेल्थ का प्लीज ध्यान रखें। अगर आप फिजिकली ही फिट नहीं हो तो मेंटली कैसे फिट होंगे? तो थोड़ा मौसम भी चेंज हो रहा है इस टाइम पर, तो मैं यही कहूंगी कि भैया अपना हेल्थ जो है उसका ध्यान रखें, थोड़ा डाइट जो है एक नॉर्मल डाइट लें, ऐसा ये नहीं कि कुछ भी खा रहे हो ऐवें ही, है ना। खाने का एक टाइम जो है, एक स्केड्यूल जो है, पता है उससे बहुत, उसका बहुत इफेक्ट पड़ता है आपकी preparation पर। आपका खाने का टाइम क्या है, आपका एटलीस्ट आपको नीड होती है six to seven hours of sleep की। ये जो लोग बोलते हैं ना, अरे कि सिर्फ चार घंटे सोना है आपको, उससे ज्यादा नहीं सोना है, बाकी पूरा preparation पे दो, पूरा पढ़ने में दो, नहीं भाई, अगर आप सिक्स आवर्स नहीं सो रहे हैं तो आप कोई भी चीज को याद कैसे रखेंगे, आपको याद ही नहीं रहेगा। पहले तो वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। तो ये चीज करना है। क्रिटिकल रीजनिंग आरसी करने के लिए ग्रामर का स्टडी करना पड़ेगा क्या? नहीं, क्रिटिकल रीजनिंग का ग्रामर से कोई लेना देना नहीं है, कोई कोई कनेक्शन ही नहीं है। ओके, तो अपना मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ का भी उतना ही ध्यान रखें, टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को। और स्पेशली एग्जाम, जिस दिन एग्जाम देने जाओ सेवन आवर्स की स्लीप होनी चाहिए आपकी, तभी चीजें जो है फ्रेश माइंड से अच्छे से पेपर कर पाओगे, चीजें याद रहेंगी, अदरवाइज भूल जाएंगे आप।
Get at least seven hours of sleep before exam. Exam students often like यही होता है कि आपको करना क्या है, सेवन आवर्स की, वही मैं चीज बोल रही थी, सेवन आवर्स की स्लीप आपको एग्जाम के पहले वाले दिन जरूर लेनी है। एंड डोंट पैनिक। अब तक अगर सपोज आपका वर्बल जो है, मुझे सच सच बताओ वर्बल जो है तुम्हारा कैसा है, अगर अब तक वर्बल कुछ भी नहीं है ना, लाइक ऐसा है कि मैम मेरा तो वर्बल में स्कोर ही नहीं आ रहा, आप में से बहुत लोग बोल भी रहे थे कि मैम मेरा आ नहीं रहा है स्कोर वर्बल में, है ना, स्कोर नहीं आ रहा है वर्बल में, या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग मुझसे आज सब पूछ लो, प्रॉब्लम क्या है मुझसे वो पूछो, ठीक है। एंड जो सारे वीडियोस जो हैं इस यूट्यूब के जितने भी वीडियोस हैं सब देख लेना। और इस मंथ में मैं ज्यादा से ज्यादा सेशंस लेने वाली हूँ, ज्यादा से ज्यादा सिलेबस कराने वाली हूँ, तो अपने आप को अपडेटेड रखें। और कैसे रखें, ये जो टेलीग्राम गिवन है ना आपको, ये जो ऊपर टेलीग्राम चैनल गिवन है, इसको ज्वाइन कर लो भैया और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सो that आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। इस मंथ में आपका हंड्रेड परसेंट सिलेबस मेरी तरफ से कवर हो जाएगा। आगे आप कैसे करते हो, क्या करते हो, वो आप देखेंगे। मैं आपको गूगल ड्राइव का लिंक ऑलरेडी इस पर दे चुकी हूँ टेलीग्राम पर, ठीक है, और आई थिंक अभी भी होगा, लेट मी चेक, हाँ मुझे देखना पड़ेगा, नहीं है तो मैं आज दे दूंगी, तो उसको एक बार सेव करके रख लें अपने पास। आपके पास उसमें इतना सारा कंटेंट है ना प्रैक्टिस के लिए, आपको नीड ही नहीं है कहीं और से कंटेंट लेने की प्रैक्टिस के लिए। स्टार्ट विद इजी क्वेश्चंस। देखो आप कभी भी मॉक टेस्ट देते हो ना, इवन मॉक भी देते हो, तो इजी क्वेश्चंस के साथ में स्टार्ट किया करो। ऐसे नहीं मैं पहले फर्स्ट क्वेश्चन करूंगा, फिर सेकंड करूंगा, फिर थर्ड करूंगा, ये चीज नहीं करनी है। स्टार्ट कीजिए इजी क्वेश्चंस के साथ में, जो इजी है उन क्वेश्चंस को स्टार्ट करो ताकि डीमोटिवेट ना हो, क्योंकि क्या होता है ना, स्टार्टिंग में हम टफ क्वेश्चन लेके बैठ जाते हैं, पूरा कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है, तो ये नहीं करना है। इजी क्वेश्चंस के साथ में स्टार्ट कीजिए सो डेट आपके लिए भी अच्छा रहेगा, है ना, तो आप थोड़ा डिमोटिवेट नहीं होंगे। Only answer question when hundred percent sure, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ऑल you know that कि नेगेटिव मार्किंग तो रहता है, तो तुक्के नहीं लगाने हैं यहाँ पर आपको। अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो तो ही आपको आंसर चूज करना है, ठीक है, तो ही आपको टिक करना है, तुक्के मत लगाना बस। वीआरसी मैम 22 का CAT देने वाला हूं, बट VARC की बिल्कुल भी preparation नहीं की है। तो यार सागर, मैं आपको यही कहूंगी, अगर आपने अब तक कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया है ना, तो आप प्लीज एक बार मैं आप लोगों के साथ में आज प्लेलिस्ट शेयर करूंगी इस टेलीग्राम पे, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं आप लोगों के साथ में एक प्लेलिस्ट शेयर करूंगी, एक नहीं थोड़ा सा दो हैं वो। CAT के लिए चैंपियंस बैच चल रहा है, उसकी प्लेलिस्ट होगी। If you are targeting CAT, XAT and TISS IFT, तो आप चैंपियंस बैच वाली प्लेलिस्ट को देखें। और if you are targeting SNAP, NMAT, CMAT, CET, तो आप इंग्लिश स्पेशल बैच जो आपका चल रहा है उसको देखें। क्रिटिकल रीजनिंग लेके मेरा इंग्लिश स्पेशल में ही चल रहा है, ठीक है। तो बस आप जिन क्वेश्चंस के साथ में हंड्रेड परसेंट श्योर होते हो ना, उन्हीं क्वेश्चंस को आपको करना है और हंड्रेड परसेंट पेपर नहीं करना है। कुछ क्वेश्चन छोड़ो, छोड़ना भी सीखो।
करने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्रिटिकल रीजनिंग करने के लिए ना आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पे क्रिटिकल रीजनिंग के लिए 11 पीएम वाले जो लेक्चर है ना, English special batch, statement assumption हो चुका है, स्टेटमेंट कंक्लूजन हो चुका है, एंड uh, आपका फैक्ट इन्फरेंस जजमेंट हो चुका है, एंड आज आपका सिलोजिज्म है। फिर उसके बाद में मैं कराने वाली हूँ आपको, मैंने पूरा uh, इस मंथ का आपका मैं कोर्स बना चुकी हूँ, तो उसके बाद में मेरा uh, रहेगा कोर्स ऑफ एक्शन के questions, course of action topic, ठीक है। देन उसके बाद में फैलेसी रहेगा, आर्ग्यूमेंट रहेगा, असर्शन एंड आर्ग्यूमेंट। तो क्रिटिकल रीजनिंग के ये सारे टॉपिक्स मेरे आपको 11 पीएम क्लास में मिलते रहेंगे, कोई ब्रेक नहीं है इस क्लास में, ठीक है, कोई ऑफ नहीं है आपका किसी भी दिन टिल एग्जाम, कोई ऑफ नहीं है। नेक्स्ट है अवॉइड स्टडिंग न्यू टॉपिक्स। देखिए अब वो टाइम है आई थिंक आपको न्यू टॉपिक्स की बजाय जितने टॉपिक्स आप लोग कर चुके हो ना उन पे फोकस कीजिए, जितने टॉपिक्स आप लोग कर चुके हैं उन पे फोकस करें एंड उनको स्ट्रॉन्ग करें। सपोज आपने आई थिंक अब तक um, मुझे लगता है कि ज्योमेट्री एंड अलजेब्रा तो कर ही लिया होगा, है ना, या जितने भी टॉपिक्स आपने किए हैं उनको करो, तो उन पे ज्यादा फोकस करो। सपोज आपने एलआर और डीआई में से चूज कर लो कौन सा आपका बेस्ट है, आप VARC में से जितने टॉपिक कर चुके हो तो उन पे ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। लास्ट में अटक जाते हैं, लास्ट में किस चीज में अटक जाते हो? Revise from already prepared notes. देखिए आप लोगों ने आई होप नोट्स प्रिपेयर किए होंगे, मैं आपसे करवाती भी थी, तो नोट्स जरूर बना लेने हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उनके टॉपिक वाइज, और उनका बार बार रिवीजन करो। जब भी मॉक देने जाते हो ना, मॉक देने जब भी बैठो रिवीजन करो उनका, उनको आपको रिवाइज करना है, ठीक है। तो revision is the most important thing, तो आप रिविजन करेंगे बार बार जाकर उनको, जैसे कि वोकैबुलरी है उसका रिवीजन करो। जब भी वोकैब की क्लास में आते हो कुछ नहीं समझ आता है तो आप वीडियो से देख सकते हो वोकैबुलरी के, ठीक है। सो टिल एग्जाम आपको रिवीजन रखना है, स्पेशली जब आप मॉक के लिए जाते हैं, कोई भी मॉक के लिए आप जाते हो ना तो थोड़े से जो आपके फॉर्मूलाज हैं उनको रिवाइज करके जाइए, वर्बल के कोई क्वेश्चन है उनको करके जाइए। और मॉक टेस्ट के लिए मैं थोड़ा सा सजेस्ट करूंगी कि वीक में आप एक एक तो लगाएं सेक्शनल मॉक्स, क्लियर है, और एक लगाएं फुल लेंथ मॉक, तो आपका आई थिंक और ज्यादा अच्छे से preparation हो पाएगा अगर आप मॉक्स के लिए ये Strategy यूज करते हैं तो। Keep taking, uh, taking the, uh, mocking test in final days of preparation. देखो अब जो है आपका मॉक टेस्ट का आ गया है टाइम। अब बहुत से लोगों का क्वेश्चन ये रहता है कि हम मॉक करें कहाँ से, कहाँ से मॉक टेस्ट दें। देखो आप आईएमएस के दे सकते हो, टाइम सीएल के दे लो, जो आपको अच्छा लगता है, आपका चॉइस है, आप कहीं से भी दे सकते हो, तो आप यस वो मॉक दे सकते हो, बट सेक्शन वाइज मॉक भी आपको जरूर देने हैं। आपको स्पेशली मॉक डील करते टाइम क्वांटिटी से ज्यादा क्वालिटी पे फोकस करना है, ठीक है, क्वालिटी पे फोकस करना है। इट मींस कि जितने क्वेश्चन में आप श्योर हैं, जितने क्वेश्चंस आपको आते हैं, आप उन क्वेश्चन पे ज्यादा फोकस करें रेदर देन कि मैं ये भी कर देता हूं, ये भी कर देता हूं। जितना एक्यूरेसी के साथ कर सकते हो उतना ही करो। आरसी क्वेश्चन में लास्ट में अटक जाते हो, okay. And the last thing, keep polishing speed and accuracy level. देखो first of all improve your accuracy, है ना, रेदर देन स्पीड। हम स्पीड पे बाद में भी वर्क कर सकते हैं, but the most important thing is accuracy level. तो अभी एक्यूरेसी पे वर्क कीजिए, और एक्यूरेसी पे वर्क करने के लिए अपने बेसिक्स, फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि भैया अपने बेसिक्स जो हैं उन पे फोकस करो। देखो मैं वर्बल में आपको यही कहूंगी, अपने बेसिक्स जो हैं वो स्ट्रॉन्ग करो। अगर अब तक आपके बेसिक्स क्लियर नहीं है तो अपने बेसिक्स को क्लियर करो। इट मीन्स हर एक टॉपिक, और आपको करना ही क्या है वर्बल में, आपको पैराजम्बल के बेसिक्स देखने हैं, आपको पैरा समरी के बेसिक्स देखने हैं, आपको ऑड वन आउट के बेसिक्स देखने हैं, आपको आरसी के बेसिक्स देखने हैं, और ये सब मैं करा चुकी हूँ, इन सबके बेसिक्स आपको मिल जाएंगे। तो मैं प्लेलिस्ट जो शेयर करूंगी ना चैंपियंस बैच वाली, वो CAT टिस I F T Z के लिए है, तो वो लोग उसको देख लेंगे, और जो टारगेट कर रहे हैं स्नैप एनमेट सीमेट सी टी, तो वो लोग इंग्लिश स्पेशल बैच को देख लेंगे। अब बताओ आप लोगों के क्या क्वेश्चन है, बट स्केड्यूल आज ही बना लेना जाके, स्केड्यूल जरूर बना लीजिएगा। मैम कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए 90 प्लस percentile के लिए? यार एटलीस्ट 18 क्वेश्चन तो करो, है ना, ट्राई करें, मतलब 15, 15 टू 18 के बीच में रखें आप अपना क्वेश्चंस। मैम रिवीजन के लिए um, आपका अनअकैडमी का लेक्चर देख सकते हैं, यहाँ देख लो, वो सारे के सारे इन शॉर्ट करा चुकी हूँ, वहां पे लंबे लंबे लेक्चर्स हैं एंड यहाँ पे इन शॉर्ट वो चीजें हैं, तो कोशिश करें कि अनअकैडमी से ज्यादा प्रेफरेंस आप यहाँ वाले लेक्चर्स को दें, ठीक है। यहाँ पे इन शॉर्ट कराया मैंने, बिना इधर उधर के बात, बिना फालतू की बकवास के। आपका टाइम बचेगा अगर आप लोग यहाँ से कर रहे हैं। ईगो को साइड में रखना पड़ेगा डेफिनेटली, क्वेश्चन आपको सारे नहीं करके आने, ईगोइस्टिक नहीं होना है, वहां पर हमें कुछ कुछ जगह हमें ईगो छोड़ना पड़ता है, तो कोशिश करें ईगो छोड़ दें। मैम टाइम लग रहा है बट क्वेश्चन में आरसी के पूरे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, टाइम लग रहा है, सारे नहीं करने हैं, सारे नहीं करने हैं भारती, हमें 100% क्वेश्चन करने ही क्यों है? आरसी में suppose we have in long RC we have 5 questions, तो I think you should try 2 to 3 question, at least 3 question भी कर लो 100% एक्यूरेसी के साथ, है ना। फोकस ऑन योर एक्यूरेसी। एक तो वीडियो को लाइक कर दो यार, आई होप आप, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा सेशन। कमेंट करके जरूर बताना आफ्टर सेशन कि कैसा आपको लगा। मैम CAT का क्रिटिकल रीजनिंग का कितना, देखो क्रिटिकल रीजनिंग जो आप पूछते हो कि CAT में कितना आता है क्रिटिकल रीजनिंग, हम क्यों करें CAT के लिए? CAT में आपने ऐसे क्वेश्चंस देखे होंगे आई थिंक, है ना, मेन आइडिया, राइट, इन्फरेंस, है ना, अजम्पशन, क्या ये इसमें नहीं आते हैं? कंक्लूजन, क्या ये क्रिटिकल रीजनिंग का पार्ट नहीं है? ये सभी तो मैंने आपको कराया है क्रिटिकल में, है ना। तो what can be infer from, तो वो इन्फरेंस हो गया। Uh, what is the purpose of the passage, what is the purpose of, uh, uh, like the th-, thirty first line, first paragraph and all that. तो वो पर्पस क्या है, मेन आइडिया ही तो है, है ना। Suppose, uh, what can we assume from this sentence, है ना, या फिर फ्रॉम दिस पैरा, तो वो अज्यूम जो करते हो वो क्या है, अजम्पशन है। तो यही सब चीजें हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है आपको CAT के लिए जो क्रिटिकल रीजनिंग करना है, CAT के लिए भी क्रिटिकल रीजनिंग करना पड़ेगा आरसी के लिए, क्योंकि क्रिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन जो है वो 70% आरसी में क्रिटिकल रीजनिंग क्वेश्चन ही होते हैं। उसके अलावा डिफरेंट टाइप ऑफ आते हैं क्वेश्चन, जो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। फुल पेपर में कितने, फुल पेपर में कितने मतलब वो हर एक सेक्शन वाइज देख लो ना, हर एक सेक्शन में उतना ही एवरेज रखो। Ma'am, reading and understanding RC is, uh, taking too much time. What to do? Uh, I think, uh, you should apply summary, summary process, है ना, to solving RC questions और आरसी. आप सम, आप समरी प्रोसेस जो है उसको यूज करो अगर आप कोई भी आरसी रीड करते हो। इवन अभी मॉक, मॉक से ही स्टार्ट कर लो ये प्रोसेस। और समरी प्रोसेस क्या है? Basically we have a reading comprehension passage and we have 4 to 5 pa-, uh, paragraphs. तो you should summarize each paragraph, है ना, in your own words. Uh, suppose four to in 4 to 5 words, है ना, you should try summarize in 4 to 5 words. आप हर एक पैराग्राफ को 4 to 5 words में समराइज कर लो अपने शब्दों में, जो भी लैंग्वेज में करना चाहते हो। इट, एक सेकंड, हाँ, इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट कि, uh, we should summarise in English. आप अपने वर्ड्स में जो है कर सकते हैं, फिर वो जै-, जो भी लैंग्वेज में आप करना चाहें, फिर आप उसको एक साथ देखो, आपको मेन पर्पस भी पता चल जाएगा और जहां से क्वेश्चन आए हैं उस पार्ट पे ज्यादा फोकस करें, बाकी को स्कैन करें, सिर्फ स्कैनिंग करो, है ना। कंप्लीट पैराग्राफ को बहुत ज्यादा फोकस होके रीड करने की कोई नीड नहीं है, अंडरस्टैंड करने की कोई नीड नहीं है। पहले क्वेश्चंस को अप्रोच करो, क्वेश्चंस को देखो, फिर पैराग्राफ के पैसेज के जिस पार्ट से क्वेश्चन आया है सिर्फ उसको समराइज करो, कंप्लीट को नहीं करना है हमें। क्रिटिकल में इसके अलावा इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दीजिए। मैंने बताया ना जो मैं आज करा रही हूँ आपको शिवम, आपका, अम, CAT के लिए तो इतना ही है, बट अदर मैनेजमेंट एग्जाम्स के लिए जैसे आज सिलोजिज्म आपका हो जाएगा, फैलेसीज बचता है, फिर हमारा, अ, course of action and assertion and argument, 4 topics बचते हैं जो आपके इसी वीक में हो जाएंगे। मैम 1 आरसी में 4 टू 5 क्वेश्चन आते हैं, उनमें एक दो करने, एक दो तो नहीं यार, दो तीन तो करो, एटलीस्ट 3 का एवरेज तो रखो।
ओके, um, और बताइए मैम एक्यूरेसी पे फोकस कैसे करें? एक्यूरेसी पे फोकस लाइक आप ये कोशिश करो कि सपोज फाइव क्वेश्चन है तो उसमें से तीन एक्यूरेट होने चाहिए, थ्री क्वेश्चंस जो है वो एक्यूरेट होने चाहिए। ग्रामर वर्ड्स याद नहीं रहते तो ग्रामर को ना डेली रिवाइज करो यार, डेली रिवाइज करो। CAT 22 देने वाले और अब तक अगर कुछ नहीं हुआ है तो भैया यहाँ पे जितने भी वीडियोस है ना उन सबको देख लो। क्रिटिकल रीजनिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्रिटिकल रीजनिंग करने के लिए मेरा 11 पीएम वाला इंग्लिश स्पेशल बैच ज्वाइन कीजिए। और बताइए मैम, मैंने preparation अभी से स्टार्ट किया है पर कैसे कहाँ से कर, आ, कर सकती हूँ स्टार्ट CAT 22 के लिए? आपके लेक्चर्स स्टार्टिंग, स्टार्टिंग से कहाँ पे हैं? मेरे लेक्चर्स यहीं पे हैं सारे, और इस मंथ में आपको और भी ज्यादा सेशंस जो हैं वो मिल जाएंगे। तो अभी जितने अवेलेबल है ना, जो मैं प्लेलिस्ट आप लोगों के साथ में आज शेयर करूंगी तो आप उसको देख लेना। आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो और एक ये इसको ना, अ, सब्सक्राइब करो चैनल को, सो डेट सारे के सारे टॉपिक्स जो है आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। देखो VARC के लिए मैं आप लोगों को गारंटी ले रही हूं, मैं आप लोगों का हंड्रेड परसेंट कराऊंगी, मैं आपको एग्जाम तक preparation कराऊंगी। मैंने आपको ये बोला है मैं एग्जाम तक आपको preparation कराऊंगी, इट मींस मैं कराऊंगी, ठीक है। मैं मॉक कहाँ से दें? मॉक यार देख लो आपको जैसे ठीक लगता है। CAT exam के लिए ग्रामर को साइड रख सकते हैं, CAT exam के लिए ग्रामर को साइड रख सकते हो, अदर मैनेजमेंट एग्जाम्स के लिए नहीं। आरसी कितने करनी है? आरसी अगर आपके पास में फाइव आरसीज आती हैं तो फोर करो, फोर आती हैं तो थ्री करो, एटलीस्ट एक कोशिश तो करो कि आप सारी आरसी करके आप आओ, एटलीस्ट एक दो क्वेश्चन तो सभी के टच करके आओ। मैम सीमेट में सेक्शनल क्लियर करना होता है क्योंकि मेरा Quant अच्छा नहीं है। Quant अच्छा नहीं है, करना तो पड़ेगा ना। सारे Quant में जो पोर्शन आपको, आपको लगता है कि मेरा एक दो टॉपिक जो मैं कर सकता हूँ, एल्जेब्रा ही कर लो यार, मैक्सिमम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, वही कर लो। CAT में ग्रामर नहीं आती, CAT में ग्रामर नहीं आती। आपके और कोई भी क्वेश्चन हो अगर किसी का रह जाता है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा और कमेंट करके बताना जरूर <coughs> सॉरी कैसा लगा सेशन, आपके लिए हेल्पफुल था। और भी कोई क्वेरी है आपकी, आपको किस टाइप के वीडियोस की जरूरत है, आप मुझे कमेंट में बताया करो, तभी तो मैं उस टाइप के वीडियोस आपके लिए बनाऊंगी ना कि मैम मुझे इस पर इंफॉर्मेशन चाहिए, प्लीज एक वीडियो बना दो, ठीक है। और बताइए, आरसी में प्रॉब्लम आ रही है, आरसी की प्रॉब्लम के लिए ना सोल्यूशन भी आरसी ही है। आप रीडिंग करो ज्यादा से ज्यादा, नॉवल रीड कर लो यार, कुछ अच्छी हैबिट्स बनाओ, अच्छी हैबिट्स बनाओ। नहीं आता है तो एटॉमिक हैबिट करके नॉवल है वो खरीदो, वो पढ़ो, अच्छी हैबिट्स बनेंगी। और हैबिट्स मतलब लाइक जो आप, आप में इम्प्रूवमेंट करे, अपने आप को इम्प्रूव कीजिए। ये टाइम अपने आप को इम्प्रूव करने का है, राइट। भाई बेसिक्स हमारे ऑलमोस्ट क्लियर हैं, वही सब चीजें जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नथिंग स्पेशल, कुछ भी न्यू नहीं है, सब कुछ वही है, ठीक है।
जो फोकस जो करना है ना आपको, वो पता है क्या है? वो ये है कि अब आप अपने आप को ऑर्गेनाइज कैसे रख रहे हो, अपने आप को डिसिप्लिन में कैसे रख रहे हो, अपने आप को एक स्केड्यूल में कैसे, एक स्केड्यूल बना के क्या आप उस पर इंप्लीमेंट कर पा रहे हो। अगर आप ये चीज कर पाओगे ना, आपका CAT में सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता, आपको आईआईएम मिलेगा ही मिलेगा, कुछ भी नहीं है। या अभी एक मैंने इंटरव्यू लिया था CAT कैलकाटा में है, iim कैलकाटा में, सॉरी, मेरे एक स्टूडेंट लास्ट ईयर का, उसका मैंने इंटरव्यू रखा था, iim ahmedabad वाले का भी मैं रखूंगी मोस्ट प्रोबेबली इसी संडे में। तो उन लोगों ने बहुत छोटी चीजें की थी। देखो उन्होंने पता है क्या किया था, उन्होंने 250 वर्ड्स जो आपका रहता है ना, ओनली 250 वर्ड्स जो हैं वो उन्होंने वोकैबुलरी के किए थे, ओनली 250 वर्ड्स, ठीक है, नथिंग स्पेशल। दूसरी चीज जो उन्होंने की थी, सेकंड थिंग जो थी वो थी रीडिंग। रीडिंग नहीं छोड़ी थी। अगर अब तक नहीं करते हो ना तो यार रीडिंग करो ना, अब करो, अब स्टार्ट कर दो रीडिंग। और उसके लिए क्या करो, डेली एटलीस्ट एक आरसी कर लो। नहीं है तुम्हारे पास आरसी तो मैंने आप लोगों को मटेरियल जो है इस पे दे रखा है गूगल ड्राइव में, आज रात को आप लोगों के साथ फिर से शेयर करूंगी, उसे सेव करके अपने पास रख लें, उसमें बहुत सारा मटेरियल है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। सेकेंड थिंग कि मैम हम न्यूज़पेपर रीड कर लो, नॉवल कर लो, कुछ भी कर लो। न्यूज़पेपर अगर नहीं मिलता है मैं दे दूंगी भाई तुम्हें इस टेलीग्राम में, आप करो तो सही, ठीक है। तो कोई भी टाइप की अगर आपको हेल्प चाहिए होती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, जो भी लेटेस्ट वीडियो होता है उसके कमेंट सेक्शन में लिखें, डेफिनेटली मैं उसको कंसिडर करूंगी। कितना टाइम देना है, किस चीज को कितना टाइम, वन क्वेश्चन को one question one minute, max to max one minute देना है, वन मिनट देना है, उससे ज्यादा नहीं। मैम स्नैप के अलावा कौन से फॉर्म फिल करना अच्छे कॉलेज में, स्नैप कर दो, एनमेट कर दो, आगे सीमेट सीटी भी आ रहा है, वो लास्ट ऑप्शन होते हैं हमारे पास, तो वो भी कर सकते हो। हर सेक्शन का सेक्शन निकालने में कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, हर सेक्शन का सेक्शनल, ओके, हर सेक्शन का सेक्शनल आपको ऐसा कि हमें सिर्फ क्लियर करना है तो ten to twelve question, ten to twelve question आपका क्लियर हो जाएगा, है ना, ten question on an average, ठीक है। जनरल अवेयरनेस और इंटरप्रे, ये मैं कराऊंगी यार, ये वन मंथ में हो जाता है और ये मैं कराऊंगी भी। क्रिटिकल रीजनिंग आरसी के क्वेश्चन का प्रैक्टिस वीडियो लेकर आइए, ठीक है, हाँ ठीक है, ये अच्छा है आइडिया, ठीक है, मैं लेके आती हूँ। एफएमएस के सिलेक्शन के लिए वीडियो बना दो, ओके। टेलीग्राम ऊपर पिन किया हुआ है, आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। वन मिनट इन CAT, हाँ one minute in CAT, CAT exam, one minute one question. Comprehension को कैसे इंप्रूव करें, कॉम्प्रिहेंशन को इंप्रूव करने के लिए ना अपना रीडिंग इंप्रूव करो और पोर्शन में रीडिंग करो। आप एक साथ रीड करके अंडरस्टैंड नहीं कर पाते हैं तो छोटे छोटे पोर्शन में रीड करो। इट मीन्स कि आपने सपोज एक पैराग्राफ ले लिया, उसको रीड किया, उसको अपने वर्ड्स में समराइज किया एंड देन आप नेक्स्ट पे गए। मेरी स्पीड ज्यादा हो तो बता देना।
How to prepare for NMAT, इसका वीडियो आएगा, इसका जल्दी आएगा। एनमेट में सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करने के लिए कितने अटेम्प्ट करने पड़ेंगे? दे दो, दो तो दे ही दो। सेक्शनल कट ऑफ करने के लिए कितने अटेम्प्ट मुझे समझा नहीं, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे अगर ये पूछ रहे हो वो अलग क्वेश्चन है। उसका बनाऊंगी, उसका मैं एनमेट के लिए वीडियो बनाऊंगी, उसमें बनाऊंगी, ठीक है। अभी हाफ एन आवर लग जाता है ना, कोशिश करो आपको, वैसे आपका आइडियल टाइम CAT के लिए है one R C is equal to eight minute. आठ मिनट में आपको आरसी को रीड भी करना है, अंडरस्टैंड भी करना है, क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं। बट अभी फिलहाल अगर नहीं आए हो तो इस मंथ की आप रख सकते हो, एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट पे अपनी एक्यूरेसी लेके आओ यार, काम करो, थोड़ा फोकस करो उस पर। मेरी डेली लाइव क्लासेस का टाइम होता है सौरभ इलेवन पी एम, है ना, इलेवन पी एम। और आपको अब से दो से तीन वीडियोस जो है वो दिन में भी मिला करेंगे। थोड़ा सा आज, आज, आज कल में मैं थोड़ी सी बिजी थी एंड आई होप आप लोगों को पता होगा कि मैं क्यों बिजी थी। कल का सेशन अगर आपने लिया है तो मेरे ग्रैंड मदर की डेथ हो गई थी, सो मैं थोड़ा सा बिजी थी एंड आई होप आप लोगों को पता होगा। हाँ, बाकी Strategy for DILR, या DILR के लिए अगर मैं अकॉर्डिंग टू मी आप, आप अगर कोशिश करें, आप देखिए किस टाइप के सेट में आप कंफर्टेबल हैं जो भी हैं, तो आप एटलीस्ट वहां पर वन सेट भी करके आते हो, one two two, two set, second set अगर आप कंप्लीट नहीं भी कर रहे हो, आधा कम कर लेते हो तो भी चलेगा। एलआर पे फोकस कर लो, एलआर में बहुत इजी इजी क्वेश्चंस भी आते हैं, जैसे ब्लड रिलेशन हो गया है ना, एंड आपका statement, assumption, conclusion and all that, और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं तो वो जिनको आप इजीली डील कर सकते हैं। सिलोजिज्म हो गया, फैलेसीज हो गया, आज सिलोजिज्म है, जिनको एलआर में प्रॉब्लम होती है ना, आज सिलोजिज्म का टॉपिक है आपका, उसको मिस मत करना, आज ही स्टार्ट होगा वो न्यू टॉपिक और बहुत अच्छा टॉपिक है और बहुत अच्छे से एलआर में स्कोर कर सकते हो उसके थ्रू, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। एनमेट के लिए कॉलेज का फॉर्म फिल करना पड़ेगा क्या? हाँ करना तो पड़ेगा ही, ठीक है। एनमेट का वीडियो आपको मिल जाएगा कल परसों में। ओके, तो ये था। मैं एनमेट में करने के लिए कितने अटेम्प्ट करने पड़ते हैं यार, वो मैं एनमेट वाले में बताऊंगी आपको, वैसे कल ही है उसका सेशन। एनमेट कब दें? मैं DILR कंप्लीट नहीं पढ़ाती हूँ प्रियंका, कंप्लीट नहीं, बट जो लाइक नॉन वर्ब आप बोल सकते हैं, जो वर्बल रीजनिंग के जो कुछ टॉपिक हैं, जैसे कि आपका सिलोजिज्म हो गया, फैलेसीज हो गया, है ना, and statement conclusion, statement assumption हो गया, एंड और भी एक दो टॉपिक्स हैं जो मैं लेती हूँ, मतलब वो टॉपिक्स मैं आपको कराती हूँ। अच्छा लास्ट डेट ही दस है, चलो मैं आज ही करती हूँ उसका फिर, ठीक है। एनमेट का वीडियो आपको रिकॉर्डेड मिलेगा, रात में मिल जाएगा, कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ लेंगे, ठीक है, कमेंट सेक्शन में वहां पर पूछ लीजिएगा। ओके, अगर टेन ही है, ठीक है ठीक है ठीक है, तो मैं कोशिश करती हूँ आज ही उस आपके लिए प्रोवाइड कराने की। ओके, का पीडीएफ, पीडीएफ तो नहीं है, आई मीन लाइक मैंने um, अलग से पीडीएफ तो नहीं होगा मेरे पास वोकैबुलरी का, बट मैं आपको इसमें करा दूंगी यार, है ना, इस वाईटी पे करा दूंगी मैं आपको एज सुन एज पॉसिबल।
हाँ एनमेट का ओके मैम, CAT के बाद पता पता कैसे चलेगा, क्या पता चलेगा CAT देने के बाद? आपका आंसर की आती है एंड उसको देखो, आंसर की को चेक करो, और फिर वैसे भी आंसर की आने के बाद तो आ ही जाता है, जल्दी आ जाता है CAT का रिजल्ट तो यार, ज्यादा टाइम भी नहीं होता। पीजे का फोल्डर कहाँ? पीजे का मैं आज दे रही हूँ, आज मैं आपको गूगल ड्राइव का लिंक दूंगी, वो मैं रात में दूंगी 11 बजे के अराउंड, है ना, 11-12 बजे तक दूंगी मैं गूगल ड्राइव का लिंक। तो इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, प्रैक्टिस का बहुत सारा मटीरियल है उसमें, वहां से प्रैक्टिस कर लो। टाइमिंग फॉर CAT, CAT का सेशन यार मैं टाइमिंग ना यही रखने वाली हूँ, ये वाला सेशन जो है, आई मीन ये वाला जो टाइम है मैं कल से CAT का रखूंगी, आफ्टरनून वाला नहीं हो पाता है। पीजे का फोल्डर कहाँ मिलेगा, वो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, आप लोगों की अगर और भी कोई क्वेरीज अगर रह गए हैं गाइस तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। If you have any kind of query तो आप कमेंट करें, और आपको जिन जिन टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए आप उन, उन उनके लिए मुझे सेशन खत्म हो जाने के बाद कमेंट करके जरूर बताएं कि मैम हमें इन इन चीजों पर वीडियोस चाहिए, आप प्लीज अवेलेबल कराइए एज सुन एज पॉसिबल। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपको एज सुन एज पॉसिबल मैं आपको वो चीजें प्रोवाइड करा सकूं। गूगल ड्राइव का लिंक जो है आपको आज रात को 12 बजे मिलेगा इस टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस मंथ में आपका सारा सिलेबस हो जाएगा CAT प्लस ओमेट्स का। तो भैया अपडेटेड रहिए, जो भी वीडियोज आते हैं साथ के साथ उनको करते जाइएगा, ज्यादा ये रहने ऐसा नहीं कि हाँ चलो बाद में कर लेंगे, नहीं। और एक टाइम टेबल अपना जरूर बनाना है, अभी बैठ के टाइम टेबल बनाओ। सबसे पहले मैं 11 पीएम वाले सेशन में पूछूंगी, रात को 11 बजे मिलती हूँ आप लोगों से, पूछूंगी किस किस ने टाइम टेबल बनाया है और कितने आवर्स का बनाया है। टाइम टेबल बनाना है आवर्स का, कि बाकी जो अपना खाना पीना सोना है डजेंट मैटर, अपना आवर्स का बनाओ कि मैं इतने से इतने बजे ये सब्जेक्ट पढ़ूंगा, मैं इतने से इतने बजे ये सब्जेक्ट पढ़ूंगा, इतने से इतने बजे ये सब्जेक्ट पढ़ूंगा, और वो कमिटमेंट दो अपने आप को, क्योंकि आपको CAT क्लियर करना है, आपको जाके आईआईएम में बैठना है। कुछ दिन जो है थोड़ा सा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम ये सब चलाना छोड़ दीजिए, अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। जब आईआईएम में पहुंच जाओ उसके बाद अच्छी सी स्टोरी लगाना, वहां सेल्फी लेके फिर स्टोरी स्टोरी लगाना, वो ज्यादा अच्छा लगेगा यार, ठीक है। तो कोशिश करें कि आपको यही करना है, तो बस यही है। तो जाइए और टाइम टेबल बनाइए और रात को 11 पीएम वाले सेशन में मुझे बताइए कि हाँ मैम हमने टाइम टेबल बना लिया, आपने बोला था बनाइए तो हमने बना लिया है, ठीक है। तो मैं देखती हूँ कि आप कितने डेडिकेटेड हैं अपनी स्टडीज को लेके। तो मैं मिलूंगी रात को 11 बजे और सब चीजें एक बार के लिए 2 मंथ्स के लिए थोड़ा सा छोड़ दीजिए, सिर्फ और सिर्फ फोकस कीजिए अपने आप पर। थोड़ा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से कम बात कर लो, ठीक है, अपने ऊपर फोकस करो, थोड़ा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से कम बात कर लो। 2 महीने बाद भी बात करोगे तब भी कहीं नहीं जानी है वो, या कहीं नहीं जाना है वो, है ना। तो वही चीज है। तो थोड़ा सा अपने करियर पे फोकस कीजिए, करियर को प्रायोरिटी दीजिए, बाकी सब चीजें बाद में है, ओके। तो रिमेम्बर कैसे करें वोकैब का सिनोनिम, रिमेम्बर कैसे करें यार, वो तो थोड़ा सा किसी न किसी चीज से कनेक्ट किया करो वोकैबुलरी को।
मैम मैं कैसे तीनों बैलेंस करके पढ़ूं? तीनों बैलेंस करके ऑन एन एवरेज टाइम दो, टू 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 आवर्स का टाइम दो, ठीक है। और कोशिश करें अपना सिलेबस जो है इस मंथ में इवन 15 या 20 तक अपना सिलेबस कवर कर लो यार। हाँ, डेली स्ट्रैटेजीज और डेली रूटीन का थोड़ा सा बना लो। एक साथ नहीं हो पा रहा है यार, टू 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 आवर्स में डिवाइड कर लो प्रियंका, उनको टू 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 आवर्स में डिवाइड कर लो और आई थिंक वो बेस्ट रहेगा। टू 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 आवर्स का रख लो। और मॉर्निंग में उठते ही थोड़ा वर्बल को टाइम दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि वो बोर होते हैं ना, और फ्रेश माइंड से जब हम सो के उठते हैं तो रीड कर भी लेते हैं चीज़ों को, ऐसा ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। बाद में Quant तो क्या है सॉल्व करना है, बट थोड़ा मेरा मानना है आप जितना भी आवर्स पढ़ रहे हो, चाहे आप 3 आवर्स, 4 आवर्स, 5 आवर्स, 6 आवर्स, फोकस्ड होके रहो, फोकस्ड होके पढ़िए, है ना। फोकस जरूरी है, कंसंट्रेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। और कंसंट्रेशन के लिए थोड़ा सा मैं आप लोगों को यही कहूंगी कि भैया सुबह ना 5 मिनट का या 10 मिनट का मेडिटेशन कर लो, कुछ नहीं जाता है। अब मेडिटेशन होता क्या है अगर वो भी नहीं पता है तो आंखें बंद कीजिए और ओम का जो साउंड होता है ना ओम, उसको स्लो मोशन में बोलते जाइए, वही आपका कंसंट्रेशन है, कितना उस पर कंसंट्रेट कर पा रहे हो वही होता है कंसंट्रेशन, ठीक है। तो बस इस चीज पे करो, थोड़ा सा मेडिटेशन इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि मैम तो स्पिरिचुअल होने के लिए कह रही है, नहीं, उस मेडिटेशन से पता है क्या होगा, आपकी मेमोरी शार्प होगी, जो पढ़ोगे ना वो याद रहेगा, वो याद रहेगा। तो ये मेडिटेशन बहुत जरूरी है। जिम ना करो 2 महीने, मेडिटेशन कर लो। 5 आवर्स इनफ है, 5 आवर्स इनफ, 5 आवर्स थोड़ी ना वर्बल पढ़ोगे। <laughs> वर्बल के लिए तो आई थिंक 1 टू 2 आवर्स भी मोर देन सफिशिएंट है, 2 आवर्स सफिशिएंट है वर्बल के लिए। बट रीडिंग पे फोकस करो। देखो रीडिंग से ना आपका वोकेबलरी ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगा। सपोज आपने आज क्या किया, आज आपने एक पैराग्राफ लिया और आज मैं ये पढ़ूंगा, है ना, आज मैं ये पढ़ूंगा, उसमें बहुत से वर्ड्स ऐसे आएंगे जिनके मीनिंग भी आपको नहीं पता होते हैं। एक नोटबुक लेके बैठा करो, जब भी रीड करते हो उसमें उन वर्ड्स को लिखो, उनका मीनिंग लिखो, वर्ड लिखो, मीनिंग लिखो, फिर उसको री रीड करो जाके। इससे आपका रीडिंग भी इंप्रूव होगा और वोकेबलरी भी ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगा, आपका खुद का वोकेबलरी प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है, आपका खुद का वोकेबलरी प्रिपेयर हो जाएगा। इस स्ट्रैटेजी के साथ में आपका रीडिंग भी होगा। और सबसे बेस्ट चीज पता है क्या है, जो आपको मैं आज गूगल ड्राइव का लिंक दूंगी ना, उसमें बहुत सारी आरसीज आपको अराउंड 200 आरसीज मिल जाएंगी। डेली एक आरसी सॉल्व करो या 2 आरसी सॉल्व करो, है ना, उसको रीड करो ना, उसको अंडरस्टैंड करो। वहां से रीडिंग भी हो रहा है, वहां से हमारा वोकैबुलरी भी हो रहा है, क्योंकि जो हमें समझ नहीं आएगा उसको हम गूगल, हमारे फोन में ना इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, इनके अलावा एक गूगल नाम की चीज भी होती है, वहां पे उनके मीनिंग देखो कि उसका मीनिंग क्या है, उसको लिखो फिर रफ नोटबुक में, ठीक है, एंड देन उसको री रीड करो, अपने क्वेश्चन सॉल्व करो, तो आरसी भी हो जाएगा, रीडिंग भी हो जाएगा। अलग से रीडिंग क्यों करना है, वही करो ना।
90 percentile के लिए विवेक आई थिंक आपको करना चाहिए कितना, सॉरी 90 percentile, ओके ओके, तो आपको करना चाहिए 15 टू 18 क्वेश्चन, ठीक है, 100% नहीं करने हैं। तो बस यही था, अब मैं चलती हूँ, अब मैं आपसे मिलूंगी रात को 11 बजे नए टॉपिक के साथ में, न्यू टॉपिक के साथ में मिलूंगी। एंड सिलोजिज्म तो क्रिटिकल रीजनिंग का टॉपिक है, एलआर में आता है भैया, CAT में भी आता है, तो उस टॉपिक को कर ही लेना। अदर मैनेजमेंट एग्जाम में तो ये VARC में आएगा, बट CAT में एलआर में आएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सिलोजिज्म और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ में हम उसको करने वाले हैं। तो चलिए अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से रात को 11 बजे, तब तक के लिए bye bye, take care. And कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लेना, किसी टाइप का अलग टाइप का वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना। Bye bye, take care, bye guys. And tension नहीं लेने का है, मैं हूं आप लोगों के साथ, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम होता है मुझे बताएं, ओके। चलिए बाय बाय।